इस्मा ने केंद्र सरकार से चीनी निर्यात नीति में तेजी लाने का अनुरोध करते हुए कहा है कि 2022-23 में कम से कम 8 मिलियन टन निर्यात आवश्यक है। इस्मा ने कहा है कि सरकार को चीनी निर्यात नीति जल्द से जल्द लागू करनी चाहिए। चीनी निर्यात नीति या तो उस प्रणाली को अपना सकती है जो सीजन 2020-21 में प्रचलित थी या सीजन 2021-22 में प्रचलित ओपन जनरल लाइसेंस प्रणाली के तहत नीति अपनानी चाहिए। निर्यात की दोनों प्रणालियों का परीक्षण किया गया है और सफल साबित हुआ है। इसीलिए इस्मा ने कहा है कि हमारा निवेदन है कि आप अपनी तीसरी प्रणाली का प्रयास न करें और इसके साथ प्रयोग न करें। सितंबर को समाप्त होने वाले 21-22 2021-22 के विपणन वर्ष में केंद्र ने अनुमानित घरेलू उत्पादन से अधिक होने के कारण पहले से तय 10 मीट्रिक टन से अधिक 1.2 मिलियन टन चीनी निर्यात की अनुमति दी है। इस साल की शुरुआत में इस्मा ने अनुमान लगाया था कि 2022-23 में भारत का चीनी उत्पादन लगभग उनतालीस दशमलव नौ सात मीट्रिक टन अधिक होने की उम्मीद है। वहीं आपको बता दें कि इस्मा का मानना है कि ये फैसला 2025 तक 20 प्रतिशत एथेनॉल मिश्रण के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए महत्वपूर्ण होगा और इस्मा ने गन्ने के रस से एथेनॉल के निर्माण के लिए लाभकारी मूल्य भी सरकार से मांगा है। Bureau report, market times TV.